श्रीमद होम डेमेडी में आपका स्वागत है पर हम आपको बताएंगे कि दातों को सफेज रखने के लिए आप क्या घरेल उपचार करने चाहिए क्या घरेल नुसके हैं जबकि दातों को हमेशाँ चमकदार बनाय रखेंगे तो दातों की चमक वापस पानी के लिए बहुत से नुसकों की बात की जाती है हम उनी कुछ घरेड नुसकों के बारे में आपको बताएंगे अक्सर सुनने को मिलता है कि पकी हुए स्टॉबरी को मैश करके अपने तूद ब्रेश को उसमें डीब करके ब्रश करने से दाथ चमकदार हो जाता है दरसल स्टॉबरी में साइट्रिक एसिड होता है जो दातों के पीलपन को दूर करता है इसी तरह मैलिक एसिड भी दातों को सफेद बनाता है लेकिन ये उपाय अपनाने के बाद गरम पनी में एक चुट की बाई कार्बोनेट सोडा मिला है और उसे कुल लखने है ताकि मूँ में एसिड ना रहे अब हम इसके दूसरी उपाय पर आते हैं हल्दी कि हल्दी से किस तरह आप दातों को चमकदार बना सकते हैं हल्दी भी दातों के लिए फाइदे मन्द मानी जाती है आदी टीस्पून हल्दी में कुछ बूंदे पानी को मिला कर गाड़ा पेश्क पना है इसमें अपने तूद ब्रस को डिप करें तरह दातों को साफ करें करीब दो से तीन मिनट इससे ब्रश करते हैं इसके बाद हो सकता है कि आपके दात कुछ पीले हो जाएं लेकिन अच्छी तरह कुल्ला करने के बाद आपके दात मोतियों किसी तरह चमक उठेंगे दंद चिक्तिसा में भी साबित हो चुका है कि दातों की सुरच्छा के लिए या बिजोर नुसका है फिर है संत्रे के चिलके हम आपको बताएंगे कि संत्रे के चिलके का किस तरह इस्तमाल करना है कुछ लोग संत्रे के चिलके के सफेद गुदे का इस्तमाल भी दातों को क्लिलर के तौर पर करते हैं लेकिन तरीका सही नहीं है इसे दातों के इनमेल को खत्रा रहता है chemical reaction से दातों के अंधरूनी नाजुक हिस्से का खत्रा रहता है कुछी सप्ता में दातों में sensitivity बढ़ने लगती है और दातों में दर्ध होने लगता है इसलिए इस उपाय को नहीं अपना है इसका आप कभी कभी इस्तमाल कर सकते हैं उसके बाद है केला कि केले से आपकी स्तर अपने दातों को चमकदार मना सकते है सफीद दात पाने के लिए केले का इस्तमाल होता है केले में potassium, magnesium और manganese बहुत आयत में पाये जाता है दातों की गंदगी को हटाने में अविशेश कारगर है पके हुए केले को च्छील कर इसके च्छीलके को दो मिट तक दातों पर रगड़े तीन सब्ता के बाद आपके दात चमक उठेंगे च्छीलके को इस तरह दातों पर घिसने से एक परत जैसी बनती है जो दातों की सता में जमी गंदगी का सफाया करती है हलांकि दातों के अंदुरुनी हिस्से तक ये नहीं पोछ पाती है इसलिए गहिराई तक इससे दात साफ होने की गैरेंटी नहीं है इसलिए इस उपाय से अच्छा है कि आप रोज एक के लगए ये तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें श्रीमद होम रेमेडिस पर और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद